हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपनी चैनल Jyoti making में। मैं ज्योति आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं आप सबको बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बताने वाली हूँ। यदि आप स्वेटर बनाते हैं तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देखिएगा। आज मैं जो ऊन थोड़ा थोड़ा बच जाता है उस ऊन से आज मैं बहुत ही सुंदर सा डिजाइन बताने वाली हूँ। आप बचे कुचे ऊन से बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं स्टार्टिंग करती हूँ बचे कुचे ऊन से बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा सा ये डिजाइन बनाना। ये देखिए दोस्तों, ये मैं एक सिलाई पर कुछ फंदे डाल के मैं यहाँ दो डिजाइन बना चुकी हूँ। अब मैं तीसरा डिजाइन आपको दिखा रही हूँ कैसे बनाया जाता है। आज मैं सब कलर से बचा हुआ ऊन जो है उस कलर से मैं आज डिजाइन बनाने वाली हूँ। तो ये मैं दो डिजाइन बना ली हूँ। ये आप देख सकते हैं ये कितना सुंदर और कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन, छोटा-छोटा ये डिजाइन बना है। तो अब मैं दूसरा डिजाइन बताने वाली हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं स्टार्टिंग करती हूँ डिजाइन बनाना। दोस्तों, इसमें एक बात का आपका ध्यान रखना है कि जब आप ब्लाउज पर डाल रहे हैं तो बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर के बाद ये डिजाइन डालना स्टार्टिंग कर लीजिए। यदि आप बेबी का स्वेटर बना रहे हैं तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिजाइन डालिए, बहुत ही सुंदर लगेगा। चलिए दोस्तों, ये डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। बॉर्डर बनाने के बाद ये किस तरह से बनाया जाता है, तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं डिजाइनिंग बनाना स्टार्ट करती हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैं फर्स्ट फंदे को यहाँ निकाल ली हूँ और दो फंदा मैं यहाँ सीधा बना लेती हूँ, एक और ये दो। ये दो फंदा मैं सीधा यहाँ बना ली हूँ। फिर धागा आगे करना है और एक फंदे में यहाँ फंदा लेना है। ये मैं फंदा लेके एक फंदा यहाँ बढ़ा दी हूँ। अब मैं दो फंदे और बना लेती हूँ, एक और ये दो। अब जो है ये एक और ये दो, ये तीसरा जो है जिसमें मैं यहाँ फंदा ली थी, इसे इस तरह से पकड़ लेना है और इस दो फंदे के ऊपर से होते हुए ऐसे करके निकाल देना है। फिर धागा आगे करना है और एक फंदा में इस तरह से फंदा लेके बढ़ाना है और दो फंदा सीधा बना लेना है, एक और ये दो। और ये जिस फंदे में से हम दो फंदा बनाए थे, एक और ये दो के बाद ये तीसरा फंदा जो है इसको इस तरह से ऐसे करके सिलाई डालना है। ऊपर से ये होते हुए ये दो फंदे के अंदर से ऐसे ही निकाल देना है। फिर धागा आगे करना है, एक, दो और ये तीन, और एक दो के बाद ये तीसरे फंदे को देखो इस तरह से सिलाई डाल के ऊपर से होते हुए निकाल देना है। फिर धागा आगे करना है और तीन फंदा बना लेना है, एक, दो और ये तीन। अब एक, दो और ये तीसरे फंदे को सिलाई इस तरह से डालना है और दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए ये निकाल देना है। बस इसी तरह से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना दोस्तों, ये मैं पूरे फंदे को इस तरह से यहाँ सीधा बना के कंप्लीट कर ली हूँ।
ये देखिए है।
अब मैं यहाँ उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। उल्टी साइड से क्या करना है, आप जो कलर इस पर डालना चाहते हैं उस कलर को यहाँ ले आइए और टोटल फंदे को उल्टा बना के कंप्लीट कर लीजिए। जो फंदा फंदा लिए थे वो भी और जो सिलाई का फंदा था वो भी, टोटल फंदे को इस तरह से यहाँ उल्टा बना के कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, ये मैं पूरे फंदे को इस तरह से यहाँ उल्टा बना के कंप्लीट कर लेती हूँ।
ये देखिए दो।
दोस्तों, ये मैं पूरी सिलाई को उल्टा बना के यहाँ कंप्लीट कर ली हूँ। दोस्तों, अब क्या करना है, इसमें आप ध्यान से देखिए, जहाँ आप फंदा लिए हैं, ये जो मैं यहाँ फंदा ली थी तो एक फंदा इस साइड से लेना है, बीच में ये फंदा रहेगा ही, और एक फंदा इस साइड से लेना है, तीन फंदे को सीधा बनाना है। तो एक फंदा मैं ऐसे ही निकाल लेती हूँ और एक फंदे को यहाँ सीधा बना लेती हूँ और फिर धागा आगे करके ये जो मैं बीच में फंदा ली थी तो तीन फंदा को सीधा बनाना है। तो बीच वाले फंदे को बीच में रखना है और ये मैं यहाँ फंदा लेती हूँ, इस तरह से मैं यहाँ फंदा ली हूँ, फिर एक और ये दो। अब क्या करना है, एक और दो, ये तीसरे फंदे को जिसमें यहाँ मैं यहाँ फंदा ली थी उसको ये दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए इस तरह से निकाल देना है। फिर धागा को आगे करना है और तीन फंदा बना लेना है, एक, दो और ये तीन, और एक और दो के बाद ये तीसरे फंदे को ऊपर से होते हुए, ये दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए ऐसे करके निकाल देना है। फिर धागा आगे करना है और तीन फंदा सीधा बना लेना है, एक, दो और ये तीन। फिर एक, दो के बाद ये तीसरे फंदे में इस तरह से यहाँ सिलाई को डालना है और ऊपर से होते हुए निकाल देना है। ये मैं ऊपर से होते हुए यहाँ निकाल दी हूँ, यहाँ निकाल दी हूँ। फिर धागा आगे करना है और फिर तीन फंदे इस तरह से सीधा बना लेना है, एक, दो और ये तीन, और ये तीसरे फंदे को और ये तीसरे फंदे में सिलाई को डालना है और ये दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए ये निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, ये डिजाइन बन रहा है। बस इसी तरह से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है सीधी साइड से। तो मैं पूरी सिलाई को इस तरह से सीधी साइड से कंप्लीट कर लेती हूँ।
ये देखिए दोस्तों, ये मैं पूरे फंदे को इस तरह से डिजाइनिंग बना के यहाँ कंप्लीट कर ली हूँ। अब मैं यहाँ उल्टी साइड से आ चुकी हूँ। तो अब मैं उल्टी साइड से टोटल फंदे को उल्टा बना के यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। आप आप जो कलर इसके बाद डालना चाहते हैं वो कलर से टोटल फंदे को इस तरह से उल्टा बना के यहाँ कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, ये मैं पूरी सिलाई इस तरह से उल्टा बना के यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ।
ये देखिए दोस्तों।
तो ये मैं यहाँ पुनः फिर सीधी साइड से आ चुकी हूँ। आप ये देख सकते हैं ये कितना सुंदर से ये डिजाइन बन रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है डिजाइन। अब मैं फिर आपको पुनः फिर मैं एक बार दिखाती हूँ सो आपको डिजाइन कैसे बनाना है। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैं जहाँ से ये फंदा ली थी, आप देख सकते हैं ये मैं यहाँ फंदा ली थी। तो अब तीन फंदे को सीधा कहाँ कौन कौन बनाना है ये मैं दिखा रही हूँ। तो बीच में इस फंदे को डालना है और एक फंदा ये लेना है और एक फंदा ये लेना है। ये तीन फंदे को सीधा बनाना है। तो फर्स्ट फंदे को ऐसे ही निकाल लेना है, धागा को आगे करके तीन फंदे इस तरह से सीधा बना लेना है, एक, दो और ये तीन। और ये दो के बाद ये तीसरे में जो मैं यहाँ फंदा ली थी इसको ये दोनों फंदे के ऊपर से होते हुए नीचे निकाल देना है। बस इसी तरह से पूरे सिलाई कंप्लीट कर लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये फंदे वाले को बीच में रखना है और एक इस साइड से और एक इस साइड से, ये तीन फंदे को सीधा बनाना है। तो धागा आगे कर लेना है और इस तरह से एक फंदा इसमें बढ़ाना है और दो ऐसे ही सीधा बना लेना है। तो यहाँ मैं धागा बढ़ाई थी, फंदे को ऊपर से होते हुए निकाल देना है। ये मैं ऊपर से होते हुए इसे यहाँ मैं निकाल दी हूँ। बस इसी तरह से पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, मैं ये पूरी सिलाई यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ।
ये देखिए।
दोस्तों, ये मैं डिजाइन बना के यहाँ कंप्लीट कर ली हूँ। ये कितना सुंदर से ये डिजाइन बन चुका है। अब क्या करना है, अब उल्टी साइड से क्या करना है, आप इसके बाद आप जो कलर डालना चाहते हैं वो कलर से पूरे फंदे को उल्टा बना के कंप्लीट कर लीजिए और इसी तरह से ये डिजाइनिंग बनाइए। ये कितना सुंदर और कितना ही प्यारा सा ये डिजाइन है। आप इसे सिंगल कलर में भी बना सकते हैं और इसे आप बचा खुचा ऊन से इसे सब कलर का भी बना सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये कितना सुंदर और कितना ही प्यारा ये डिजाइन बन के कंप्लीट हो चुका है। यदि आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आपको ये मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.